Hello friends, welcome to my YouTube channel Saubhagya. आज मैं आपको 12 भावों के बारे में बताऊंगा। दोस्तों, जो अभी आप स्क्रीन पे देख रहे हैं ये है एक जन्म kundli. इसमें ये जो सारे ट्रायंगल्स या डायमंड शेप के आपको बॉक्सेस दिख रहे हैं ये हैं भाव। इनको कई जगह घर बोला गया है, कई जगह इनको हाउस बोला गया है। ये टोटल 12 होते हैं, तो हमारी kundli में टोटल 12 भाव हुए। इसका सीक्वेंस मैं आपको बताता हूँ। ये है भाव नंबर 1, ये है भाव 2, ये है भाव 3, ये है भाव 4, ये है भाव 5, ये है भाव 6, 7, 8, 9, 10, 11 और 12। अब ये देखिए, ये जो 12 खाने हैं, ये भाव जो हैं ये किसी भी जन्म kundli का बेसिक है और ये जो भाव हैं हमेशा फिक्स रहते हैं। तो जब भी आप कोई जन्म kundli देखें तो उसमें कंफ्यूज मत हो। अगर कोई एक नंबर की जगह 2 नंबर, 3 नंबर, 4 नंबर, 5 नंबर या कुछ भी यहाँ पे नंबर लिखा गया है एक की बजाय, तो उसकी जगह कंफ्यूज ना हो। भाव नंबर एक ही रहेगा। इसके अंदर कोई भी नंबर लिखा हो उसको लेके आप कंफ्यूज ना हो बिल्कुल भी। बेसिकली ये kundli आपके जीवन का एक दर्पण है। ये जो अलग-अलग भाव हैं ये व्यक्ति के सारे जीवन को दर्शाते हैं। kundli की पर्टिकुलर चीजें पर्टिकुलर बॉक्सेस से देखी जाती है। तो आप नोट करना शुरू कीजिए। जहां ये एक नंबर लिखा है ये पहला घर है, इसको हम बोलते हैं लग्न। ये घर आपको स्वयं को दर्शाता है। ये घर आपका बिहेवियर डिसाइड करता है, आपकी पर्सनैलिटी को दिखाता है, आपके एटीट्यूड को भी ये घर दिखाता है। अब जो ये दूसरा नंबर घर है ये दिखाता है घर और वाणी को, कि आपके पास कितना फाइनेंस है जिस घर में आप पैदा हुए हैं। अब जो ये तीसरा घर है ये दिखाता है मेहनत, छोटी यात्राएं और छोटे भाई बहन। चौथा घर दिखाता है यहाँ से आप माता के लिए, वाहन के लिए, सुख सुविधाओं के लिए, आपकी पुश्तैनी जायदाद, ये सब दिखाता है चौथा घर। नेक्स्ट पांचवा घर, ये होता है हमारे संतान के लिए। संतान के बारे में कुछ जानना हो पांचवें घर को देखते हैं। ये घर अनसर्टेन गेन का भी है। अनसर्टेन गेन्स जैसे लॉटरी, जुआ, सट्टा, ये सब हम पांचवें घर से देखते हैं। ये घर स्टमक के लिए भी है, मेनली लव अफेयर्स, ये सब हम पांचवें घर से देखते हैं। नेक्स्ट छठा घर, रोग, ऋण, शत्रु, दुर्घटना, मुकदमा, कोर्ट केस, लिटिगेशन और सबसे ज्यादा कंपटीशन, ये सब हम देखते हैं छठे घर से। यहाँ से हम लंबी बीमारी भी देखते हैं। अब सातवां घर, ये घर पार्टनरशिप के लिए होता है। पार्टनरशिप जैसे अगर ये जन्म kundli एक पुरुष की है तो वाइफ का, और अगर ये kundli किसी स्त्री की है तो ये उसके पति का भाव हुआ। ये बेसिकली स्पाउस हाउस है। इस हाउस से हम डेली वेजेस भी देखते हैं। नेक्स्ट आठवां भाव, आठवें घर को मृत्यु स्थान कहा गया है। सीक्रेट रिसर्च नॉलेज का घर भी है ये। डिप्रेशन, एंग्जाइटी, ये सारी परेशानियां हम आठवें घर से देखते हैं। बेसिकली ये एक बुरा घर माना गया है। अब नौवां घर, आप ये बेसिकली जानते रहिए कि ये जो घर मैं बोल रहा हूँ, जहाँ ये नंबर लिखे हैं आपकी kundli में, यहाँ पे हो सकता है कि कुछ और नंबर लिखा हो, मगर अभी हम इस पर्टिकुलर बॉक्स के बारे में बात कर रहे हैं, नौवें घर के बारे में बात कर रहे हैं। घर हमेशा ये फिक्स रहेगा, यहाँ इसके अंदर कुछ भी नंबर लिखा हो उससे आप कंफ्यूज बिल्कुल मत होएं। ये नौवां घर हमेशा नौवां घर ही रहेगा, भले ही इसके अंदर कोई भी नंबर लिखा हो। बाकी इसके अंदर कौन सा नंबर लिखा है वो हम आगे आपसे डिस्कस करते हैं। नौवें घर से हम पिता को देखते हैं, रिलीजन को देखते हैं। रिलीजन आदमी धर्म में विश्वास रखेगा नहीं रखेगा। विदेश यात्रा भी इस घर से देखते हैं। दसवां घर, दसवें घर से हम कर्म देखते हैं, प्रोफेशन देखते हैं, व्यक्ति जॉब करेगा, बिजनेस करेगा, ये सारा हम दसवें घर से देखते हैं। इससे हम लाइफस्टाइल भी देखते हैं। कुछ एस्ट्रोलॉजर्स इस घर को पिता का घर भी कहते हैं, मगर मेरा अपना जो अनुभव है उसमें ये बात बिल्कुल ही गलत साबित हुई है। हम पिता का घर नौवां घर ही मानते हैं, दसवें घर को हम पिता का घर नहीं देख सकते। नेक्स्ट, ग्यारहवां घर। ग्यारहवें घर से हम बड़े भाई को देखते हैं, लाभ देखते हैं, फुलफिलमेंट ऑफ डिजायर्स का घर भी ये कहा गया है। ये घर छोटी बीमारियों का भी है। ग्यारहवां घर अगर लाभ लेके आता है तो अपने साथ छोटी बीमारियां भी लेके आता है। बारहवें घर से हम जेल यात्रा, फॉरेन सेटलमेंट, बारहवें घर से हम अपने अस्पताल के खर्चे को भी देखते हैं। अगर हम इन बारह भावों को सिंगल सिंगल वर्ड में डिस्क्राइब करें तो पहला भाव होता है तन भाव, दूसरा धन भाव, तीसरा भ्राता भाव, भाई बहनों का भाव, चौथा माता भाव, पांचवा संतान भाव, छठा रोग भाव, सातवां दाम्पत्य भाव, आठवां मृत्यु भाव, नौवां भाग्य भाव, दसवां कर्म भाव, ग्यारहवां लाभ भाव, बारहवां व्यय भाव। अगर ये बारह के बारह भाव आप याद रख लेते हैं तो आपको जन्म kundli समझने में काफी मदद मिलती है। तो ये तो हुआ बारह भावों का विवरण। आपका मेरे साथ ऐसे ही जुड़े रहने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। आप इस चैनल को सब्सक्राइब भी कर सकते हैं। आप मेरी वीडियो को लाइक ज़रूर करें। अगर आपके दिमाग में कोई भी प्रश्न हो तो कृपया कमेंट बॉक्स में ज़रूर लिखें। धन्यवाद।